हाई गाईज वेलकम बैक टो मैंने चानल मैं हो सगम और मैंने चानल पर फिर से एक बर आपका स्वागत है तो आज एंटी बैक्टेरियल जो है याद आने लगते है आने की पैन होने लगता है अगर इस नुसक्य को आपने जाड़े पर फॉलो कर लिया तो मान के चलिए ना पुराना दर्द लॉट के आएगा ना आपको घुटनों की दिक्कत होगी ना ही बोड़ी अंदर से आपको कफ देगी यानि क्या पू जुखाम ह और छोटी से बैल आइकन लगे उसे प्रेस करना बिल्कुल भी मत बूलेगा लेकिन ये नुसका जरूर एक बार ट्राइ करिएगा तो टाइम को बेस नहीं करते हैं और चले चलते हैं वीडियों को बनाने के लिए आपको चाहिए दोग कप दूद आप जो भी दूद पीते कची हल्दी आपको इसमें एड करना है तो चील लेना है बहुत अच्छे से चिलका निकाल लेना है जो चोटे-चोटे टोड़ों में काट लेना है जो नॉर्मल घर की हल्दी होती है जो पीसी वाली जो आप अपने सबजी में यूज करते हो वह आप डाल सकते हो लेकिन उस से कही नगहीं पेट में जलन होगी कही नगहीं आपको पिमपल्स आएंगे पहीं नगहीं बॉड़ी बहुत ज़यादा हीट करेंगे तो बुट ज़यादा बैनिफीशल नहीं होती है लेकिन कच्छी हल्दी एक ऐसी चीज है जो प्योर है और पेट को गरम भी नहीं करेगी और पिंपल्स भी नहीं आएंगे तो कैंसर के लोग गठिया वाले जिनको महावारी में काफी दिक्कत होती है और जिनकी पॉड़ी में बहुत ज़्यादा दात खात खुजली रहती है तो मतलब हर चीज का आज मैं आपको इलाज बता रही ह प्रिफायर कब का भी काम करें का गठिया वाले लोग है उनके माश पेशियों में लचीला पनाएगा तो इस तरह से आप जो नॉर्मल हल्दी है उसे भी सकते हैं लेकिन उसको मैं प्रिफर कम करूंगी क्योंकि अगर आप कच्छी हल्दी लोगे तो यह ज्यादा बैनिफि आपके इस्किन में बहुत ज़्यादा मिलेगा ब्रेट प्रिफायर का काम करेंगा इवन कैंसर के रोग से लड़ने में भी यह मिल्क बहुत ही ज्यादा बैनिफिशल रहा है तो इस तरह से अगर आप इस मिल्क को बनाते है थोड़ी देर बॉयल होने दीजे इसे क्या होग मिल्क बहुत अच्छा है क्योंकि जानते हैं कि केल्शियम बहुत ही बैनिफिशल रहता है आपके हड़ी के लिए लेकिन साथ में अगर आप इसमें यह हल्दी मिलाएंगे तो इसकी जो गुडवत्ता है वो बहुत ही ज्यादा दुगनी हो जाएगी एंटी ऑक्सिडेंट क का भी काम करेगा क्योंकि कच्छी हल्दी मिलाने से जो फ्री रेडिकल्स की समस्या दूर होगी क्योंकि इसमें एंटी ऑक्सिडेंट का बहतरी इस्त्रोत है जो तच्छा संबंदी कई बिमारियों को ठ्वीट ठीक करने में हैल्प भी करेगा आपके साथ और जैसा कि मैंने गठिया की समस्या के लिए कच्छी हल्दी का दूद बहुत ही अच्छा माना जाता है और घरेलू नुक्सों के मुताबिक गरम दूद में कच्छी हल्दी मिलाकर पीने से गठिया के कारण होनी वाली सुजन में आराम मिलता है या जोडो और माशपेशियों को लचीला बना और साथ ही साथ मुटापे को भी यह कहीं न कहीं कम करती है क्योंकि यह बोड़ी को बहुत अच्छे से क्लीन करेगी तो एक बर ट्राइ जरूर करिएगा देख्या कि यह गोल्डन मिल्क कितना जादा बैनिफिशल है आपकी बोड़ी के लिए आपकी स्किन के लिए हर तरह से अगर पूरे जाड़े आपने इसे लिया तो यकीन मानिए बहुत ही स्वस्त रहोगे आप दवाईयों से फ्री रहोगे आप वीडियो जला सब इंफॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक कर दीजेगा चानल पसंद है और तो फटा फट से सब्सक्राइब करिएगा तो म